प्यारे विद्यार्थियों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। आज का वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है और जिस, जो आपको लाइफ टाइम में आपकी हेल्प करेगा। ओके, तो ये है वीडियो हिंदी के वे शब्द जिनका उच्चारण लगभग लगभग निन्यानवे प्रतिशत लोग गलत करते हैं। ओके, उच्चारण भले ही लिखने में वो थोड़ा सही करते होंगे, लेकिन उच्चारण में जहाँ तक सुनती हूँ और कई विद्यार्थियों को और अच्छे लोगों को भी ये उच्चारण हर हमेशा गलत करते हैं। जैसे वे कैसे गलत करते हैं मैं आपको समझाती हूँ। जैसे बिल्कुल जनरल शब्द है, एक सामान्य शब्द है हाथ, ठीक है, कहते हैं आपके हाथ पैर, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ, लेकिन वो कहते हैं यह बात तो मेरे हाथ में नहीं है, ठीक है। यहाँ पर ये थौ को किसमें चेंज कर देते हैं, तो में, जो नहीं होना चाहिए, ठीक है। जैसे ये हाथ है तो इसको स्पष्ट, इसका उच्चारण बिल्कुल स्पष्ट कीजिएगा कि हाथ को हाथ ही पढ़िएगा, हाथ नहीं, ठीक है। अब मैं जैसे सामान्य आम बोलचाल की भाषा में कहते हैं कि यह बात मेरे हाथ में नहीं है, अधिकतर आप ध्यान दीजिएगा वो ये नहीं बोलते हैं कि यह बात मेरे हाथ में है। और दूसरा जो महत्वपूर्ण शब्द है वह है सुख। जैसे कहीं पर हम किसी को दिलासा देते हैं कि सुख दुख तो चला रहता है, ठीक है, यहाँ पर हम सुख और दुख नहीं उच्चारण करते हैं, सुख यहाँ पर इस ख को क में बदल देते हैं, जो कि गलत है, ठीक है। स्पष्ट, आप स्पष्ट उच्चारण करें, चाहे आप शिक्षक हों चाहे आप अभिभावक हों, ठीक है। जैसा उच्चारण आप करेंगे वैसा ही उच्चारण हमारे बच्चे सीखेंगे, ठीक है। और तीसरी महत्वपूर्ण और बिल्कुल 99% ये मैंने ध्यान दिया है, जहाँ पर ये विद्यालय होता है, विद्यालय पढ़िएगा, इसको विद्यालय उच्चारण कीजिएगा। इसको कई कई आप समाचार सुनिएगा, जो नए वाले न्यूज़ रीडर आए हैं, एंकर आए हैं, वो इसको विद्यालय बोलते हैं, ठीक है। वो विद्यालय नहीं, कई न्यूज़ चैनलों में मैंने देखा है, और आप अगर कहीं पर देखते हैं तो आप भी ध्यान दीजिएगा, वो इसको विद्यालय विद्यालय पढ़ पढ़िएगा, विद्यालय नहीं, ठीक है। ऐसे ही विद्या, जैसे विद्या है तो वो विद्या पढ़ते हैं, विद्या, ठीक, जो कि बिल्कुल गलत है, ओके। अब आगे बढ़ते हैं।
ठीक, अब आगे लिए चलती हूँ आपको। जैसे पढ़ना, अब है पढ़ना, और इसको आ, क्या उच्चारण करते हैं, ये पढ़ना है, जैसे पढ़ाई हमारी आम बोलचाल में है, पढ़ाई बोलते हैं हम इसको, ठीक है, वो इसको पर प, पढ़ना बोलते हैं, ठीक है, जबकि लगभग लगभग इन दोनों का उच्चारण एक है, लेकिन कहीं zero zero point one percent इनमें अंतर, ये पढ़ना है, ये पढ़ना है, ठीक है, ये पढ़ना है, ये पढ़ना है, ये पढ़ना है, ये पढ़ना और पढ़ना में अंतर है। और कई कई विद्यार्थी तो आ, मुझे ये सुनाई देते हैं कि पढ़ना, ठीक है, जो कि कहीं से भी उचित नहीं है। आप इसको स्पष्ट जो है पढ़िएगा, पढ़ना इसको उच्चारण कीजिएगा, ठीक है। अब एक बहुत आम शब्द में आपको लिए चलती हूँ। हम आपको क्या चाहिए बोलते हैं, चाहिए, और ये आ की मात्रा को हम यहाँ पर क्या कर देते हैं, स्किप कर देते हैं, सीधे चाहिए, आपको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए बोलते हैं। क्या चाहिए आपको, हर हमेशा जो है चाहिए, उच्चारण कीजिए इसका, चाहिए न कि चाहिए। और बहुत महत्वपूर्ण आपको उच्चारण समझाती हूँ धनुष का, धनुष, ठीक है, लेकिन इसको 99 या 100% आजकल तो ये इसका उच्चारण जो है आम हो गया है, क्योंकि इसका उच्चारण धनुष कर देते हैं, लेकिन ये क्या है, धनुष है, ठीक है। जब आपकी जो जीवा है ये आपका ऊपरी जबड़ा है और इसके पीछे जो एक खुरदुरी जगह होती है उसके नीचे, उसके ठीक पीछे गहरा स्थान है, ये जीवा जो है यहाँ पर टच होती है तो हमारी इस शौ का, इस वाले शौ का उच्चारण निकलता है। देखिए मेरे साथ कीजिए, धनुष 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 धनुष, ये धनुष है, ये धनुष, धनुष है, ये है धनुष, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और आजकल जो है जैसे ये गणना है, अणों का उच्चारण कीजिएगा यहाँ पर, अणों का, लेकिन कई लोग जो है गर, गरना बोलते हैं इसको। आपने गरना की, गरना की इसकी अधिकतर जो है मैं देखती हूँ जो आ, या कम लिटरेट जो लोग होते हैं वो इसका अंतर नहीं समझ पाते हैं और यही आदतें बच्चों में भी आगे चली जाती हैं, उनके आगे ट्रांसफ़र हो जाती है। अब बहुत ही जनरल, बहुत ही जनरल आपको बताती हूँ, सुबह आपके घर में अखबार आता है या कई जो जहाँ पर जो है इंग्लिश का ज़्यादा यूज होता है वहाँ पर न्यूज़पेपर बोला जाता है, न्यूज़पेपर, लेकिन जब हम अखबार बोलते हैं तो कई कई बच्चे भी, पेरेंट्स भी और टीचर भी अखबार बोलते हैं इसको। अखबार आ गया आपके घर में, ठीक है। और ब को व बना देते हैं, ख को क बना देते हैं, ठीक है। इस ख को क बना देते हैं, जो कि गलत है। अखबार बोलिएगा इसको, अखबार उच्चारण कीजिएगा। अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर भ्रम है ये और उच्चारण करते हैं भरम, जो कि गलत है। और इसका जो उच्चारण है वो भरम नहीं बोलना है, भ्रम बोलना है, ठीक है। और इसको भ्रम उच्चारित करना है। अब नेक्स्ट उच्चारण मैं आपको लिए चलती हूँ, शानदार। ये श की आवाज़ आनी चाहिए इसमें, ठीक है। किसमें क्या आनी चाहिए? श की। शानदार है ये, शानदार नहीं है, ठीक है। इसको शानदार मत पढ़िएगा, इसको शानदार श की, श का उच्चारण आना चाहिए। और एक महत्वपूर्ण अब जो आजकल बहुत ही फेमस शब्द जो है उसको मैं आपको समझाती हूँ। ये क्या है, हम क्या उच्चारण कर रहे हैं इसका, इसका उच्चारण कर रहे हैं लॉकडाउन, ठीक है। L O C K D O W N, इसको ये बोल रहे हैं लॉकडाउन। बहुत ही फेमस हुआ है, लेकिन हम लिख क्या रहे हैं इसको लॉकडाउन, ठीक। कहीं पर भी आप, अगर मेरी बात सही नहीं है तो आप पेपर उठाइएगा, समाचारों में देखिएगा, गूगल में देखिएगा। इस हम बोलते तो इसका उच्चारण तो शब्द यही है, L O C K L O C K D O W N, lock, lockdown कह रहे हैं। लॉकडाउन हुआ है हमारे देश में, पूरा विश्व प्रसिद्ध शब्द हो गया है लॉकडाउन, ठीक है। लेकिन हम लिख रहे हैं इसको, जो हिंदी में हम लिख रहे हैं इसको लॉकडाउन लिख रहे हैं, जिसकी जो स्पेलिंग है L A W K D A W N है, ठीक है। लिख तो इसको रहे हैं हम, बोल इसको रहे हैं, और जो स्पेलिंग है उसकी ये है, ठीक है। अब है तो ये लॉकडाउन, लेकिन हम लिखने में लॉकडाउन इसको लिख रहे हैं। थोड़ा सा कंफ्यूजन है, ध्यान दीजिएगा। आपको वीडियो कैसा लगा प्रिय विद्यार्थियों, अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी को सुविधा मिल सके। और जितने भी आपके कंफ्यूजिंग करें कमेंट्स मेरे पास आए हैं उनका मैं संडे को आपको ज़रूर उनका एक वीडियो दे दूँगी। आप अपने कमेंट्स को, को देखिएगा कि उसमें शामिल ज़रूर होगा आपका कमेंट भी। जय हिंद, जय।